Hello friends, welcome to back my YouTube channel. अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक, सब्सक्राइब एवं कमेंट कीजिएगा एवं अपने दोस्तों को शेयर कीजिएगा। आज हम मध्य प्रदेश की प्रमुख गुफाओं के बारे में बताने जा रहे हैं। तो जो मुख्य प्रमुख प्रमुख गुफाएं हैं उनके क्वेश्चन बताएंगे एवं उसका आंसर भी, जो अभी सभी एग्जामों में ज़्यादातर क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो चलते हैं हम सब, जो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, भीमबेटका की गुफाएं किस जिले में स्थित हैं? तो रायसेन अब्दुल्लागंज। फिर जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, भीमबेटका गुफाओं का स्थान महाभारत के किस चरित्र से संबंधित है? तो भीम से। फिर जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट प्रश्न है जो भीमबेटका गुफाओं का संबंध किस कला से है? तो पुरापाषाण काल से। यह गुफाएं प्रागैतिहासिक काल के चरित्र चित्रकारियों के लिए लोकप्रिय है। जो प्रागैतिक काल प्रागैतिहासिक काल में चित्रकारियों के लिए लोकप्रिय है, ऐसा भी क्वेश्चन पूछ सकता है। फिर जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, भीमबेटका गुफा की खोज किसने की थी? तो विष्णु श्रीधर वाकणकर ने भीमबेटका गुफाओं की खोज की थी। फिर जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट प्रश्न है जो आद आदमगढ़ की गुफाएं किस जिले में स्थित हैं? तो होशंगाबाद। जो आदमगढ़ की गुफाएं हैं वो होशंगाबाद में स्थित हैं। फिर जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, आदमगढ़ की गुफाएं किस नदी के समीप स्थित हैं? तो आदमगढ़ की जो गुफाएं हैं वो नर्मदा नदी के समीप स्थित हैं, ऐसा भी क्वेश्चन पूछ सकता है। फिर जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, आदमगढ़ गुफाओं की चित्रकारी में किस सभ्यता की अवकरण है, में जा, जा सकती हैं? तो पाषाण युगीन। फिर जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है जो किसके नेतृत्व में आदमगढ़ की गुफाओं का उत्खनन किया जाता है, जाता था, उत्खनन किया गया था? तो एम डी खरे तथा आर बी जोशी पर। फिर जो नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, फिर जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश में उदयगिरी की गुफाएं कहाँ स्थित हैं? तो जो उदयगिरी की गुफाएं विदिशा में स्थित है। फिर जो नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, किन गुफाओं को पूर्व में नीचे गिरी के नाम से जाना जाता था? तो उदयगिरी की गुफाएं। फिर जो नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, नेक्स्ट क्वेश्चन है जो उदयगिरी की गुफाओं के प्रवेश द्वार पर किस जैन तीर्थंकर की मूर्ति प्रतिष्ठापित है? तो पार्श्वनाथ। फिर जो नेक्स्ट जो अथवा का इसका है, इस गुफाएं संख्या दस के द्वारा पर चित्रित है।
आपको ये भी याद कर लेना है। फिर जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, उदयगिरी में गुफाओं की संख्या कितनी है? तो उदयगिरी में गुफाओं की संख्या बीस है। फिर जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, विदिशा का प्राचीन नाम क्या था? तो बेसनगर विदिशा का प्राचीन नाम था। फिर जो नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, भरतहरी की गुफाएं कहाँ स्थित हैं? तो उज्जैन में शिप्रा नदी के तट। ठीक है। फिर जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक ऐसा भी क्वेश्चन पूछ सकता है, शिप्रा नदी की सहायक नदी, तो शिप्रा नदी की सहायक नदी चंबल है, आपको ये भी ध्यान रखना है। ठीक है। फिर जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, कलियादेह फैलेस कहाँ स्थित है? उज्जैन में शिप्रा नदी के तट पर। फिर जो नेक्स्ट क्वेश्चन है सोलह, बाघ की गुफाएं किस जिले में स्थित हैं? धारा, बाघीन नदी के तट पर। फिर जो नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, तो क्वेश्चन है, शंकराचार्य की गुफाएं कहाँ स्थित हैं? तो ओमकारेश्वर में, जिला खंडवा में स्थित हैं। फिर जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, मध्य प्रदेश के किस स्थान पर आदि गुरु शंकराचार्य की एक सौ एक सौ आठ फीट ऊंची धातु की विशाल प्रतिमा स्थापित की जाएगी? तो ओमकारेश्वर मंदिर में। ठीक है, किस स्थान पर? तो ओमकारेश्वर पर। ठीक है, वजन करीब पचास टन से अधिक है। जो अंकरा एक सौ आदि आदि गुरु शंकराचार्य की एक सौ आठ फीट विशाल प्रतिमा है, उसका वजन करीब पचास टन से अधिक है। आपको ये भी ध्यान रखना है कि इस तरह पूछ सकता है, शंकराचार्य की की एक सौ आठ फीट ऊंची धातु की विशाल प्रतिमा कित, का कितना वजन है, तो आपको ये याद रख लेना है। फिर जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, इससे पहले अगर मेरे चैनल पर नए हो तो लाइक सब्सक्राइब एवं कमेंट कीजिए एवं अपने चैनल अपने दोस्तों को शेयर कीजिए। तो जो अगला प्रश्न है, विशाल गुफाएं कहाँ स्थित हैं? तो ग्वालियर जिला बिलावा, आपको याद रख लेना है। ठीक है। फिर जो नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है, मृगेंद्र नाथ की गुफाएं कहाँ स्थित हैं? रायसेन जिला पटनी गांव में। तो वर्ष दो हज़ार आठ में उज्जैन के विक्रम विश्वविद्यालय के पुरातत्व विभाग टीम ने इस गुफा को खोजा था। आपसे इस पूछ सकता है, मृगेंद्र मृगेंद्र नाथ की गुफाएं किसने खोजा था? तो आपको ये लिख देना है, दो हज़ार आठ में उज्जैन के विक्रम विश्वविद्यालय के पुरातत्व विभाग टीम ने गुफा को खोजा था। फिर जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, सारू मारू गुफाएं किस जिले में स्थित हैं? तो जिला सिहोरा, आपको याद कर लेना है, तहसील बुदनी के पानगुड़र पानगुड़िया गांव में। फिर जो नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, खंडगिरी की गुफाएं कहाँ स्थित हैं? तो विदिशा में, खंडगिरी की गुफाएं विदिशा में स्थित हैं। फिर जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिद्ध बाबा की गुफाएं कहाँ स्थित हैं? निवाड़ी में, निवाड़ी, निवाड़ी में आपको याद रख लेना, ठीक है। ये पिछड़ी हुई जनजाति के नाम से भी जानी जाती है। फिर जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, काजल रानी की गुफाएं कहाँ स्थित है? मद्दात खंडवा में काजल रानी की काजल रानी की गुफाएं स्थित है, आपको याद कर लेना। फिर जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, देवनाला की गुफाएं कहाँ स्थित हैं? ढिंडोरी में, ढिंडोरी में देवनाला की गुफाएं स्थित हैं। फिर जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, है चंद्रशेखर आजाद गुफा कहाँ स्थित है? टीकमगढ़ में, टीकमगढ़ में चंद्रशेखर आजाद की गुफाएं स्थित हैं। फिर जो नेक्स्ट है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, बांध बांधवगढ़ की गुफाएं कहाँ स्थित है? बांधवगढ़ नेशनल पार्क में स्थित है बांधवगढ़ की गुफाएं। फिर जो नेक्स्ट है, जटाशंकर की गुफाएं कहाँ स्थित है? जटाशंकर पचमढ़ी में, आपको याद रखना। इस अगर हमारे चैनल पर नए हो तो लाइक, सब्सक्राइब एवं कमेंट कीजिए एवं अपने दोस्तों को शेयर कीजिए। आप मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।